हेलो प्यारे बच्चों, Sivkirpa study point पर आपका हार्दिक स्वागत है और मैं हूं आपकी कृपा मैम। प्यारे बच्चों, हम अपनी Honeydew बुक का first lesson the best Christmas present in the world कर रहे हैं। उसके पहले दो पार्ट हम पिछली वीडियोज़ में कर चुके हैं। आज हम उसका थर्ड पार्ट पार्ट करेंगे। प्यारे बच्चों, हमने जो फर्स्ट दो पार्ट थे उसमें देखा था कि एथर को एक रोल टॉप डेस्क मिला था जिसे वो खोल के रिस्टोर कर रहा था। उस टाइम उसने देखा कि उसमें एक लेटर है। जब उसने वो लेटर अनफोल्ड किया तो उसमें उसे एक लिफाफा मिला था जिसमें Christmas पार्टी के बारे में बताया गया था और वो जो लेटर था वो जिम मैकफरसन ने लिखा था। आज थर्ड पार्ट में क्या होता है हम देखते हैं। तो प्यारे बच्चों, थर्ड पार्ट स्टार्ट करें उससे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। चलो बच्चों, अब हम अपना थर्ड पार्ट है वो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा है कि I folded the letter again and slipped it carefully back. I folded, देखो ये कब की बात है, जब उसने एथर ने वो लेटर पढ़ लिया था ना, उसके बाद क्या किया वो बताया यहाँ पे। I folded the letter, मैंने लेटर को फोल्ड कर दिया, फिर से मोड़ दिया, अगेन फिर से, एंड स्लिप्ड it और इसे रख दिया, केयरफुली सावधानी से, बैक वापिस, इनटू the envelope लिफाफे में। मैंने इसे फिर से मोड़ करके लिफाफे में रख दिया। I kept awake all night, मैं सारी रात जागता रहा। बाय मॉर्निंग सुबह है, I knew मैं जानता था, what I had to do मुझे क्या करना है। I drove into Bridport, I drove मैं गाड़ी चला करके लेके गया, इनटू ब्राइडपोर्ट ब्राइडपोर्ट तक, just a few miles away, just बिल्कुल, ए फ्यू थोड़े से, मील्स अवे दूरी पर, जो कि थोड़ी सी दूरी पर था। I asked a boy walking his dog, I asked मैंने पूछा, ए बॉय एक लड़के से, वॉकिंग his dog जो अपने कुत्ते को सैर करा रहा था, where Copper Beeches was, Copper Beach कहाँ है। House number twelve turn out to be nothing but a burn out shell. House number twelve बारह नंबर का घर, टर्न आउट टर्न आउट वापस मुड़ मुड़ कर के देखा, टू बी नथिंग कुछ भी नहीं था, बट लेकिन ए बर्न आउट सेल एक जली हुई सेल थी, जली हुई झोपड़ी नुमा मकान था। The roof gaping जिसकी जो रूफ थी, छत थी, गैपिंग उसके अंदर दरारें पड़ी हुई थी। The Windows boarded up, दो विंडो थी। आई नॉक्ड मैंने खटखटाया, at the house next door अगले घर का दरवाज़ा, एंड आस्क्ड और पूछा, if anyone knew क्या कोई जानता है, the whereabouts of Mrs Macpherson के मिसिज मैकफरसन कहाँ हैं। ओ यस अरे हाँ, said the old man in his slippers, said the old man बूढ़े आदमी ने कहा, इन his slippers जो अपनी चप्पलों में था। He knew her well, he knew her well वह उसे जानता था, वेल अच्छी तरीके से। ए लवली ओल्ड लेडी एक प्यारी बूढ़ी औरत। She had been in the house when it catch fire. She had in the house वह घर में थी, when it catch fire जब यहाँ पर आग लगी। नो वन रियली न्यू कोई भी ठीक से नहीं जानता, how the fire had started कि आग शुरू कैसे हुई थी। But it could well have been candles, but लेकिन it could well यह शायद हो सकती थी, have been candles मोमबत्तियों के कारण। शी यूज्ड कैंडल्स वह मोमबत्तियाँ यूज करती थी, प्रयोग करती थी, रेदर देन इलेक्ट्रिसिटी बिजली की बजाय। Because she always thought वह हमेशा सोचती थी, electricity was too expensive, electricity बिजली, वाज थी, टू एक्सपेंसिव बहुत ज़्यादा महँगी। The fireman had got her out, the fireman आग बुझाने वालों ने, हैड गोट हर आउट उसे बाहर निकाल लिया, जस्ट इन टाइम बिल्कुल सही समय पर। She was in a nursing home, she was वह थी, इन ए नर्सिंग होम एक अस्पताल में, नाउ अब। He told me उसने मुझे बताया। बुर्लिंगटन हाउस जो कि बुर्लिंगटन हाउस में है, ऑन the Dorset, Dorset में, डोरसेट रोड, डोरसे, डोरचेस्टर रोड पर है, on the other side of town जो कि कस्बे के दूसरी तरफ है। अब अपना नेक्स्ट पेज देखिए। नेक्स्ट पेज में क्या है?
देखिए बच्चों क्या लिखा गया है नेक्स्ट पेज पे। I found, मैंने पाया, बुर्लिंगटन हाउस, बुर्लिंगटन हाउस को नर्सिंग होम जो कि एक अस्पताल था, इजीली एनफ, बहुत ही आसानी से, मैंने उस अस्पताल को बहुत ही आसानी से पा लिया। There was, there were paper chains up in the hallway. There were वहाँ थी, पेपर चेन्स कागज़ की चेन, अप ऊपर, इन द हॉलवे, हॉलवे में, वहाँ हॉलवे में पेपर की चेन थी। And a lighted Christmas tree, और एक जलाया हुआ Christmas का पेड़ था। स्टूड इन द कॉर्नर, जो कि एक कोने में खड़ा हुआ था, विद ए उसके ऊपर। I said, मैंने कहा, I was a friend come to visit Mrs MacPherson. I said, मैंने कहा, I was a friend, मैं एक दोस्त हूँ, मित्र हूँ, कम टू विजिट, यहाँ देखने के लिए आया हूँ, मिसेस मैकफरसन, मिसेस मैकफरसन को, to bring her a Christmas present, उसके लिए एक Christmas का तोहफा लाया हूँ। I could see through into the dining room where everyone was wearing a paper hat. I could see, मैं देख सकता था, through into the dining room, dining room भोजन कक्ष के पूरी तरह अंदर तक, वेयर एवरीवन, जहाँ प्रत्येक आदमी, वियरिंग ए पेपर हैट, एक कागज़ की टोप पहने हुए था, सिंगिंग, गा रहा था। The, the matron had a hat on too. The matron नौकरानी, हैड ए हैट, उसके पास भी एक टोपी थी, ऑन टू सिर के ऊपर, ऑन मतलब उसके सिर के ऊपर थी। And seemed happy enough, and seemed happy प्रतीत हो रही थी, एनफ हैप्पी बहुत ज़्यादा खुश, टू सी मी मुझे देख करके, मतलब वह नौकरानी थी, एथर को देख करके बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। She even offered me a mince pie, उसने मुझे माइंस पाई खाने के लिए दिया। She walked me along the corridor, she वह, वॉक्ड मी मेरे साथ आई, अलोंग द कॉरिडोर, कॉरिडोर तक। Mrs MacPherson is not in with the others, Mrs MacPherson is not with the others, दूसरों के साथ नहीं रहती हैं। She told me, उसने मुझे बताया।
She is rather confused today. She is वह रेदर कंफ्यूज्ड और भी ज़्यादा कंफ्यूज थी, और भी ज़्यादा परेशान थी टुडे आज। सो, इसलिए we thought हमने सोचा it best यह अच्छा है if she had a good rest अगर वह थोड़ा आराम कर ले। She had no family you know you know तुम जानते हो she had no family उसका कोई परिवार नहीं है। नो वन विजिट्स कोई मिलने नहीं आता है। सो, इसलिए I am sure मुझे पूरा यकीन है she will be only too pleased to see you वह तुम्हें देख करके बहुत ज़्यादा खुश होगी। टू प्लीज्ड बहुत ज़्यादा खुश होगी। She took me into a conservatory with wicker chair. वह मुझे बातचीत वाले कक्ष तक ले आई जिसमें विक चेयर पुरानी कुर्सियाँ थी and potted plants potted plants गमलों में लगे हुए पौधे थे ऑल अराउंड चारों तरफ एंड लेफ्ट मी और मुझे छोड़ दिया। The old lady was sitting in a wheel chair. The old lady बूढ़ी औरत सिटिंग बैठी हुई थी in a wheel wheel chair मतलब जो पहियों वाली कुर्सी होती है ना उसके ऊपर बैठी हुई थी। Her hands folded in her lap. Her hands उसके हाथ फोल्डेड बंधे हुए थे इन हर लैप्स उसकी गोद में, मतलब उसने अपने हाथ अपनी गोद में थे। Pinned into a wispy bun. Pin pin मतलब जिसमें पिन लगी हुई थी और विस्पी बुन सुंदर जूड़े के अंदर। She was gazing out at the garden. She was gazing वह टकटकी लगाकर देख रही थी आउट एट द गार्डन बाहर गार्डन में बगीचे में। हेलो I said मैंने कहा hello. She turn and look up. She turn वह मुड़ी and looked up at me मुझे देखा वैकेंटली निरस्तर निरस्तर सॉरी निरस्ता से। Happy Christmas Connie Connie happy Christmas. I went on मैं कहता गया। I found मैंने पाया दिस यह I think it's your यह तुम्हारा है। मैंने ये पाया है और मुझे लगता है ये तुम्हारा है। एथर ने वो लेटर कोनी को दिखाते हुए कहा था भाई।
As I was speaking, जैसे ही मैं बोल रहा था, हर आईज उसकी आँखें, हर आईज उसकी आँखें नेवर लेफ्ट माय फेस, एक मिनट के लिए भी मेरा फेस नहीं छोड़ रही थी, मतलब वह एथर को टकटकी लगा के देख रही थी। I open the tin box, मैंने टिन के डब्बे को खोला, and gave it to her, और यह उसको दे दिया। That was the moment, यह वह क्षण था, her eyes light light up with recognition, her eyes उसकी आँखें, लाइट अप चमक उठी, विद रिकॉग्नाइजेशन एक चमक के साथ, एंड हर फेस और उसका चेहरा, suffused with sudden glow of happiness, एक सडन ग्लो से, अचानक खुशी से चमक उठा। आई एक्सप्लेन्ड, मैंने एक्सप्लेन किया, वर्णन किया, अबाउट द डेस्क, डेस्क के बारे में, about how I had found it, जैसे मैंने पाया इसे उसके बारे में, बट लेकिन आई डोंट थिंक, मैं नहीं सोचता हूँ, शी वाज लिसनिंग, वह सुन रही थी, फॉर ए वाइल, एक मिनट के लिए। नेक्स्ट पेज देखिए। फॉर अ वाइल, कुछ क्षण के लिए, शी सेड नथिंग, उसने कुछ नहीं कहा, बट लेकिन, स्ट्रोक द लेटर, पत्र को सहलाती रही, टेंडरली, भावुकता से, विद हर फिंगर टिप्स, अपनी हाथों की उंगलियों से। सडनली, अचानक, शी रीच्ड आउट, वह मेरे पास आई, एंड टुक माय हैंड, और मेरे हाथ को पकड़ लिया। Her eyes were filled with tears, her eyes उसकी आँखें, फिल्ड विद टीयर्स आंसुओं से भरी हुई थी। यू टोल्ड मी, तुमने बत, मुझे बताया, you had come home by Christmas, you had come home by Christmas, तुम Christmas पे आने वाले हो, डियरेस्ट प्रिय, शी सेड, वह बोली, एंड हेयर यू आर, और तुम यहाँ हो। The best Christmas present in the world, यह Christmas पर संसार का सबसे सुंदर तोहफा है। कम क्लोजर, पास आइए, जिम डियर, प्यारे जिम, सिट डाउन, बैठ जाइए। I sat down beside her, मैं उसके पास।
मेरे गालों को। I read your letter so often Jim. Jim, I read your letter, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ती थी, सो ऑफन प्राय, एवरी डे प्रत्येक दिन। I wanted to hear your voice in my head. I wanted मैं सुनना चाहती थी, योर वॉइस तुम्हारी आवाज़, इन माई हेड मेरे दिमाग में। मैं अपने दिमाग में सोचती थी कि मैं तुम्हारी आवाज़ सुनूं। It always made me feel you were with me. It यह, ऑलवेज हमेशा, मेड मी फील मुझे महसूस कराता था, यू वर विद मी तुम मेरे साथ हो। एंड नाउ यू आर और अब तुम मेरे साथ हो। नाउ यू आर बैक अब तुम वापस आ गए हो। यू कैन रीड इट तुम इसे पढ़ सकते हो। टू मी योर सेल्फ मेरे लिए अपने आप। आगे देखिए, वुड यू डू क्या तुम ऐसा करोगे, दैट फॉर मी मेरे लिए, जिम डियर प्यारे Jim. I just want to hear your voice again. I just want मैं केवल सुनना चाहती हूँ, योर वॉइस तुम्हारी आवाज़, अगेन दोबारा। आई हैड लव मैं इसे प्यार करती हूँ, दैट सो मच बहुत ज़्यादा। And then perhaps we will have some tea फिर शायद, परहैप्स मीन शायद, we will have some tea हमें कुछ चाय लेनी चाहिए। I have made you a nice Christmas cake मैं तुम्हारे लिए एक प्यारा क्रिसमस का केक बनाऊंगी। मार्जिफन ऑल अराउंड जिसके चारों तरफ मार्जिफन होंगी। I know how much you love marzipan. I know मैं जानती हूँ, हाउ मच कितना ज़्यादा, यू लव तुम प्यार करते हो, मार्जिफन से। देखिए बच्चों, जो लेटर लेकर के एथर आया था, मिसिज जो मैकफरसन थी उसको लगा कि वही उसका मिस्टर जिम है जो उसको लेटर देने के लिए आया था, इसीलिए उसे लगा कि उसको क्रिसमस का बेस्ट प्रेजेंट मिला है दुनिया का। ठीक है बच्चों, हमारा लेसन यहीं पे कंप्लीट होता है और आई होप आपको लेसन अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर कुछ नहीं समझ में आया है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Have a great time.